कोरोना संक्रमण के साथ ही ओमिक्रोन के मामले भी देश में तेजी से बढ़ते जा रहे हैं। इसी बीच आपको बता दें, पंजाब जो कि एक चुनावी राज्य है और जहां जल्द ही 2022 में विधानसभा के चुनाव होने जा रहे हैं, वहां भी अब पहला ओमिक्रोन का मामला सामने आया है। तो ऐसे में सवाल उठता है कि क्या अब पंजाब में चुनाव करवाना संभव हो पाएगा या नहीं। इसी बीच आपको बता दें, ओमिक्रोन अब तक 22 राज्यों में अपने पैर पसार चुका है। बुधवार को चुनावी राज्य पंजाब में भी ओमिक्रोन का पहला मामला सामने आया। इसके साथ देश भर में ओमिक्रोन के मामले 1000 तक पहुंच गए हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया है कि ओमिक्रोन के कुल मामले अब बढ़कर 960 से भी ऊपर हो गए हैं। इसके अलावा 320 लोग ठीक भी हुए हैं। ओमिक्रोन के Delhi में सबसे ज्यादा मामले हैं। Delhi में ओमिक्रोन के कुल 260 से ज्यादा मामले हैं, जबकि 55 लोगों से ज्यादा लोग ठीक हो चुके हैं। वहीं महाराष्ट्र में ओमिक्रोन के कुल 250 मामले हैं और प्रदेश में 100 मरीज ठीक हो चुके हैं। इसके अलावा गुजरात में 90 से ऊपर मामले हैं, राजस्थान में 60, केरल में 60 से ऊपर, तेलंगाना में भी 60 से ऊपर और तमिलनाडु में 45, कर्नाटक में 34, आंध्र प्रदेश में 16, हरियाणा में 12 और पश्चिम बंगाल में 11, वहीं ओडिशा में 9 केस है और उत्तराखंड में 4। बात अगर हम चंडीगढ़ और जम्मू कश्मीर और यूपी की करें तो वहां तीन-तीन ओमिक्रोन के केस सामने आ रहे हैं। अभी के लिए केवल इतना ही, लेकिन ऐसे ही ताज़ा तमाम बड़ी अपडेट्स के लिए जुड़े रहिए punjab kesari.com के साथ।